दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप अगर आप bob world UPI use कर रहे हो तो उसको अगर आप De-Register करना चाहते हो तो कैसे कर सकते हो। जी हाँ, अभी आपको पता होगा कि भाई bob world जो है आपका चलने लगा है प्रॉपर तरीके से, सही तरीके से आपका bob world चलने लगा है। सो अगर आप चाहते हो कि अब जो है आप bob world UPI को De-Register कर दो हमेशा के लिए, तो कैसे किया जाता है आज की इसमें हम बात करने वाले हैं। तो इस वीडियो को पूरा देखना, वीडियो पसंद आए तो इसको एक लाइक कर देना। तो देखिए यहाँ पर सबसे पहले अगर आपको De-Register करना है तो सबसे पहले इस पर आप लॉगिन हो जाइए और आपने जो भी पिन है आपकी उसको डालने के बाद आपको यहाँ पर लॉगिन कर देना है। तो चलिए हम यहाँ पर लॉगिन कर लेते हैं। यहाँ पर जैसे कि मैंने आपको बताया है कि bob world जो है, आप bob world कैसे यूज़ किया जाता है, उस पर अकाउंट कैसे बनाया जाता है, इस पर हमने लेटेस्ट वीडियो अपलोड किया हुआ है, तो अगर आपने देखा नहीं तो आप जाके देख सकते हो। देखिए यहाँ पर कुछ ऐसा ऑप्शन आएगा तो यहाँ पर आप स्किप पे क्लिक कर देंगे। अब यहाँ पर देखिए बहुत सारे ऑप्शन हैं, लेकिन इसमें बहुत कुछ ऐसी चीजें हैं जो नहीं मिलती हैं। ठीक है दोस्तों, सो यहाँ पर bob world पे आप अकाउंट बना लीजिए, मेरे चैनल पर वीडियो अपलोड है, आप उसको जाके देख सकते हो। bob world UPI एक तरीके से bob world का ही एक मान के चलिए एक काम करता है ऐप की तरीके, लेकिन यहाँ पे बहुत सारी चीजें नहीं मिलती हैं आपको। तो इसके लिए अभी तक हम इसको यूज कर रहे थे, अब हम इसको De-Register करना चाहते हैं तो सिंपल आपको यहाँ पर थ्री डॉट दिख रहा होगा, आपको De-Register करना है तो इस पर क्लिक कर देना। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करोगे तो कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा, तो आपको यहाँ पे स्क्रॉल करते हुए नीचे जाना है और जैसे आप नीचे जाएंगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा De-Register का। तो जैसे आप इस पर क्लिक कर देंगे तो यहाँ पर पूछेगा this all UPI ID you can not use till next two years, do you still want to deregister. मतलब ये है कि अगर आप इस जो है आईडी को जो है De-Register करते हैं तो आप अगले दो साल तक जो है इस यूपीआई आईडी को यूज नहीं कर पाएंगे। तो भाई हमको तो यहाँ पे इसको De-Register करना है, ये तो सिंपल से हम यहाँ पे यस पे क्लिक कर देंगे। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करोगे तो ये पूछेगा in what city town are you born. जैसे कि आपने जब भी इस पे अकाउंट बनाया होगा तो वहां पे आपने एक आंसर सेट किया होगा, तो सिंपल सा यहाँ पे आपको डाल देना वो उस आंसर को। तो चलिए हम यहाँ पे डाल देते हैं उस आंसर को। उसके बाद यहाँ पे सबमिट का ऑप्शन होगा तो इस पे क्लिक कर देना है और यहाँ पर दे सकते हो De-Register सक्सेसफुल। जैसे आप ओके पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर अब आपका जो bob world UPI है यहाँ पर आप देख सकते हो कि ये De-Register हो गया है। तो इस तरीके से आप जो है देखिए यहाँ पर एक नया इंटरफेस आ गया रजिस्ट्रेशन का। तो यहाँ पर आपकी जो bob world UPI है वो De-Register हो चुकी है। तो इस तरीके से आप जो है अपना De-Register कर सकते हो। तो I think आपको वीडियो हेल्पफुल लगेगा तो इसको एक लाइक कर देना। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। आप देखते हैं स्टूडेंट टेक यूट्यूब चैनल।